हेलो my YouTube family, जय श्री कृष्णा, राधे राधे। कैसे हो आप सब? और आज मैं राधा रानी का श्रृंगार करने जा रही हूँ क्रिसमस पर, तो वो वीडियो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। ये देखिए, मैंने वूलन की रेड और वाइट कलर की ड्रेस पहनाई है राधा रानी को, और अब मैं श्रृंगार करी करूँगी। तो वीडियो ज़रूर से एंड तक देखना और वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर से करिए। तो चलिए श्रृंगार शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले मैं ये कड़े पहनाने वाली हूँ। ये इसमें वाइट और रेड कलर का जरकन का वर्क है, तो ये ड्रेस के साथ मैच करते हुए हैं, इसलिए ये वाले कड़े मैं पहना रही हूँ। और मैं first time on camera Radha Rani का श्रृंगार कर रही हूँ, तो आप ज़रूर से मुझे कमेंट करके बताना कि आपको ये श्रृंगार कैसा लगा है हमारी राधा रानी का। ये देखिए, ये वाइट वाइट के साथ ये रेड कलर की चुन्नी वुलन की है, तो ये इस तरह से डाल के और इसके बाद ये कमरबंद मैं बांधूंगी। तो चुन्नी साथ में ही चोली के साथ ही सेट कर रही हूँ। देखिए इस तरह से सेट करके और फिर कमरबंद लगा रही हूँ, तो इससे चुन्नी अच्छे से सेट हो जाएगी। ये देखिए, एक कमरबंद लगा दिया है मैंने। और ये देखिए, ये जरकन का रेड और वाइट कलर का सेट है जो कि ड्रेस के साथ बिल्कुल मैच कर रहा है। तो लॉन्ग वाला पहना रही हूँ क्योंकि वूलन ड्रेस है, थोड़ी सी हैवी हो जाती है, तो थोड़ा सेट वगैरह बड़े बड़े से हैं पहनाओ तो अच्छा खिल के लुक आता है सेट का भी और अच्छे भी लगते हैं। अब मैं कानों में ये वाले इयररिंग्स पहनाने जा रही हूँ। ये भी सेट के साथ और ड्रेस के साथ दोनों के साथ मैच करते हैं, इसलिए मैं ज़्यादातर ये जरकन के ही कानों में पहनाती हूँ। तो ये देखिए, राधा रानी को मैंने कानों में भी पहना दिया है, कितनी सुंदर लग रही हैं लाडो।
और अब मैं लाडली को बाल लगाऊंगी। तो ये स्ट्रेट वाले जो बाल हैं और एक कर्ली वाले हेयर भी हैं, बट देखती हूँ क्योंकि ये कैप लगाऊंगी इसलिए बालों का लुक देखना पड़ता है कि किस तरह के बाल सेट होंगे। तो ये स्ट्रेट वाले ज़्यादा अच्छे लगेंगे कैप के साथ, तो मैं यही वाले लगा रही हूँ क्योंकि राधा रानी को कैप लगाऊंगी इसलिए ये वाले बाल थोड़े ओपन से अच्छे लगेंगे। तो मैंने वही वाले बाल लगा दिए हैं और थोड़े से बाल मैंने आगे के साइड में कर दिए हैं, थोड़ा अच्छा सा लुक आएगा। और इसके साथ मैं कर्ली हेयर की जो लट होती है, ये देखिए, ये मैंने बना रखी है, तो इसको मैं साइड में लगाऊंगी। तो ये मोम जो होती है चिपकाने वाली, मैंने उसी से ही लट को साइड में चिपका दिया है। तो आप भी इस तरह से कर सकते हो राधा रानी का श्रृंगार और लट वगैरह लगाने का, इस तरह से आप कर सकते हो मोम वगैरह से। और ये देखिए नोज़ रिंग पहना दी है लाडली को और कितनी सुंदर लग रही हैं राधा, बहुत प्यारी लग रही हैं हमारी राधा रानी। और ये वाला फ्लावर देखती हूँ अगर टक करके सही आता है, सही लगेगा तो लगाऊंगी बालों में और नहीं तो फिर हाथ में दे दूँगी। तो कैप के साथ फ्लावर का लुक थोड़ा सा अच्छा नहीं आएगा क्योंकि फ्लावर दिखेगा ही नहीं ज़्यादा सा, तो इस वजह से फ्लावर नहीं लगाऊंगी और मैं सीधे कैप लगा दूंगी क्योंकि सर्दी है और आज क्रिसमस है, तो हमारी राधा रानी का श्रृंगार थोड़ा सा अलग से होना चाहिए। तो ये देखिए मैंने कैप लगा के आज राधा रानी का श्रृंगार किया है और सच में मैं श्रृंगार कर रही हूँ, मुझे बहुत खुशी हो रही है कि राधा रानी ने ये मौका मुझे दिया है श्रृंगार करवाने का। तो ये श्रृंगार कर रही हूँ और अब बिंदी रह गई है, बिंदी लगा के ये देख सकते हो आप पूरा श्रृंगार हो चुका है। और अब हाथों में फ्लावर दे दूंगी राधा रानी को। तो वो जो येलो वाला फ्लावर था, एक मिनट, ये देखिए, तो ये वाला फ्लावर मैं हाथ में राधा रानी के दे दूंगी।
और अब भी आप देख सकती हो कितनी प्यारी लग रही हैं, बहुत सुंदर लग रही हैं, मुझे तो बहुत अच्छी लग रही हैं। और आप मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताना कि हमारी राधा रानी का श्रृंगार जो कि मैंने फर्स्ट टाइम ऑन कैमरा किया है, आपको कैसा लगा है। ये इत्र लगा रही हूँ और इत्र लगाने के बाद मैं आपको पूरा श्रृंगार एक बार अच्छे से दिखा दूँगी और आपको कैसा लगा है ज़रूर से बताना। और जो लोग वीडियो पर नए हैं ज़रूर से वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली में अपने दोस्तों को शेयर करें। और जो लोग चैनल पर नए हैं सो प्लीज़ चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें। जय श्री राधे।